हेलो एव्रेवन वेलकम बैक टो माई चैनल आज है बारा माई और आज है हमारी वेडिंग एनिवर्सरी जी हाँ हमारी शादी को चार साल हो गया है और मैंने सोचा था कि आज का दिन मैं कुछ स्पेशल बनाऊंगी कुछ अलग करेंगे मिले रेस्टोरेंट जाना डिनर करना यह सब बहुत यूजवल है तो यह सुबे का चार बज रहा है और यहां पर मैं अगस्या को रेडी कर रही हूँ और हम रेडी होके आए हैं ताज महल क्योंकि हमको यहां कराना है फोटो शूट पदा मैं बहुत मन था कि मैं प्री वेडि पर यहां पर फोटो शूट कराने आई हूँ हूँ है हमने तो प्लान किया था कि हम कैसे भी 6 बजे तक वहां पहुत जाएंगे और फोटोस क्लिक कराना शुरू कर देंगे बट हमको थोड़ा सा लेट हो गया लेट होने का रीजन था कि टिकेट फिकेट करने में टाइम हो रहा था तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि अगर आपको जाना हो तो आप घर बैटरे पहले टिकेट कर लो फिर वहां जाओ और देखो मैं ताम हड़बडी में थी कि बस मैं कैसे भी अंदर चली जाओ और जैसे जैसे टाइम बढ़े का बहुत क्राउड हो जाएगा पिक्चर्स अच्छी नहीं आएंगी तो मेरे यही था कि जितनी जल्दी हो सके और क्राउड के बिना पिक्चर्स आ जाए और देखो अभी भी काफी बीड होने लगी लोग आने लगते हैं मालव सन्राइस देखने के लिए काफी लोग आते हैं वहां पे और इस्पेशली फोटो शूट के लिए भी आते हैं मैंने अपनी लाइफ से यही सीखा है कि हमीशा जो आप चाहो वो नहीं मिल सकता लेकिन जब भी आपको अपनी ख्वाइशे पूरे करने का मौका मिले तो आप जरूर कर लो अगर मैं भी सोचती है कि अब क्या शूट कराना अब क्या फो तो इसलिए थोड़ा सा डिले ही हो गया है अच्छा है ना बगस्ते के साथ हो रहा हमारा फोटो शूट ताज महल एक ऐसी जग है ना कि अगर आपको कभी भी मौका मिले मतला लाइफ में एक बार तब जरूर जाएगा वहां पर गाइड हायर कीजेगा और फिर आप उनके तो आपको गजब का ही आर्किटेक्ट देखने को मिलेगा हम तो पहले भी जाच चुके असलिए हमने गाइड वाइड हायर नहीं किया हम ताज महल देखने पर जादा फोकस नहीं था हमारा फोटो शूट कराने पर और अगस्तिया भी बढ़िया सुबे इंजॉए कर था मे पर बात करके और वो कोई बहुत प्रोफेशनल लेवल का फोटोग्राफर नहीं था बस अमने नॉर्मल फोटोग्राफर हैर किया था और हमारी ये पिक्ट्रस यहां पर क्लिक हो रही है तो अगर आपको ये पिक्ट्रस देखनी होगी तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे लेना वहाँ पी सारी पिक्ट्रस में डालूंगी क्योंकि यूटूब पे पिक्ट्रस तो नहीं डालेंगे तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करना नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा मेरी आईडी का तो मैंने ये बहुत पहली मतलब आल्मोस्ट एक मैने पहले से इसका पूरा प्रोग्राम सेट करके रखा था तो इसलिए पूरा कॉडिनेटेड ड्रेस वैगरा बनवाया और फेब्रिक सलेक्ट किया फिर टेलर से पूरा ऐसा करके ड्रेस बनवाया और ये काफी अच्छा लग रहा है पिक्ट्रस में हाँ कर दो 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 तो अगर आपको ताज महल सरफ इधर मलग गार्डन के साइड्स के घूम के बाहर चले जाना है तो इसकी ठिकेट है फुटिफाइव रुपीज और अगर अगर आपको ऊपर जाके अंदर की तरफ जाना है तो उसके लिए अलग से आपको 200 की टिकेट लेनी पड़ेगी क्योंकि पहले ऐसा नहीं था मगर क्राउट कंट्रोल करने के लिए कि ज्यादा लोग अंदर ना जाएं ये अलग से 200 रुपीज चार्ज करने लगें लगें लो यहां पर ग्रीनरी थी और चिडियों की चहचहाट सुनाई दे ली थी मंगर सूबे आने का ना यहीं फाइदा हुआ कि बहुत अच्छा था वहां पर बहुत भीर नहीं थी और यह देखिए हर तरफ से ताज महल एक साही दिखता है मतलब उसकी चारों तरफ से बिल्कु से और साइब में यमुना रिवर तो है ही जो इसको चार चांद लगाता है मैं अगर नहीं गए हो तो आप एक बर अपने लाइफ में जरूर जाना यहां पर इसका आर्किटेक देखना और वहां के गाइड से समझना कि क्या कैसा है कहां से क्या चीज दिखती है मैं पानी में जो ताज महल का पूरा रिफ्लेक्शन दिखता है जो सामने पानी है तो वह सब बहुत सुन्दर है यहां से लाल किला भी दिखता है यह बहुत अच्छा लगा में को अनिवर्सरी तरा ऐसी गिफ्ट दिया तो मुटिरियल थीं तो मिल जाता है कभी भी है यह गिफ्ट दिखो फोटो जी चाय तो वही अच्छा था था हमेशा साथ लेगा और ताज महल पैसे भी सिंबोल अच्छा है तो बस अब हम ताज महल से निकल गया है तो बाहरी में को ऐसे छोटे-छोटे शॉप दिखी तो मैं मैं जहां भी जाती हूं वहां से एक फ्रिज मेंगेट लेक आती हूं सो एक अच्छी मैमरी क्रियेट हो जाएगी हर जगा की और फिर बस हम वापस निकल गए आपको वहां से में पार्किंग से ताज महल जानी के लिए असे ए रिक्षा मिलते हैं जो आई थिंक सो प्रुपीज लेते हैं आपको इसे ही जाना पड़ेगा अचैनल उपर देखो उपर वैक उपर क्या कर रहे हूं चलो फटा फटा फटा। पेस्ट्री लाके रखा था कि हम इसको बारा बजे रात को कट करेंगे बट हमको जल्दी सुबे उठना था और हम काफी थक भी गहते हैं तो हम सो गए हमको बारा बजे होशी नहीं था तो यह पेस्ट्री हम अभी सुबे कट कर रहे हैं कि अज़े बच्चे कि यसे काम कार रहे वाजब हम आप अगे आम नों फोटो शूट करा के वापस होटेल आ गया है और अग कमफर्टीबल कपड़ों में वापस और फिलहाल नास्ता कर ने जा रहे हैं उसके बाल निखले के हम दूर्सी जगर दिए उसके बाल निकले के हम द कि अरे इसके हुवे पूचोकलेट लागा है तो कि दो कि लादी है कर दो ज़ा देखो हुआ हुआ है आप अगजिए पाइव स्टर हो टल मी जाने में कि फश्ट टाइम है कोन से फैफ स्टार नाम आप एक नाम बताए कोई फाइट इस्टार होटल जिसमें रुकी हैं आप यह स्टर्लिय नहीं नहीं मैं तो फाइट स्टर समझ के रुक लिए हैं इसलिए फाइट स्टर लिए हम होटेल से निकलने के बाद थोगा सा लोकल मार्केट एक्स्प्लोर करने चले गए तो हम सबसे पहले आए हैं पंची पेथा यहां का जोसका सबसे पुराना आउटलेट है ना वह बिल्कुल छोटा है मगर आगरा में बहुत ही जादा फेमस और अब तो इसके पच्छे आउटलेट है तो चलिए इसलोग को यहीं पर एंड करते हैं